नमस्कार, Bharat Express MP में आपका स्वागत है। मैं हूं हरिशंकर कुमार। मध्य प्रदेश के पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान गुरुवार को विदिशा पहुंचे। यहां कुछ अलग ही नजारा देखने को मिला। महिलाओं के बीच मौजूद पूर्व मुख्यमंत्री अपनी आंसू पोंछते नजर आए। मध्य प्रदेश के विदिशा में पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान रो पड़े। महिलाओं की भीड़ में मौजूद पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान गुरुवार को चश्मा उतारकर अपने आंसू पोंछते नजर आए। दरअसल विदिशा पहुंचने पर पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान के स्वागत में बड़ी संख्या में उमड़ी महिलाओं ने शिवराज सिंह चौहान के समर्थन में नारे लगाए। विदिशा के बाढ़ वाले गणेश मंदिर परिसर में महिलाओं के बहनों का भाई कैसा हो, शिवराज भैया जैसा हो, शिवराज जी तुम राज करो जैसे नारों से मंदिर प्रांगण गूंज उठा। अनेक महिलाएं शिवराज सिंह चौहान से मिलकर बिलख उठी तो शिवराज सिंह भी भावुक हो गए और उनकी आंखों में से भी आंसू छलक पड़े। पूर्व सीएम आंसू पोंछते नजर आए। अब बदल जाएगा शिवराज सिंह चौहान का ठिकाना। मध्य प्रदेश के बुधनी विधानसभा से एमएलए और साढ़े सोलह सोलह साल तक मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे शिवराज सिंह चौहान का अब पता बदल जाएगा। पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान को नए सीएम मोहन यादव के लिए सीएम हाउस को खाली करना होगा। शिवराज सिंह चौहान का अब नया ठिकाना भोपाल के रिंग रोड स्थित बंगला होगा। बताया जा रहा है कि दो बंगलों को जोड़कर इस बंगले को तैयार किया जा रहा है। पहले भी लाडली बहनों से मिलकर भावुक हुए शिवराज। आपको बता दें, मध्य प्रदेश के नए सीएम के नाम का ऐलान होने के एक दिन बाद पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान से मिलने लाडली बहनें पहुंची। इस दौरान बहनें शिवराज सिंह चौहान से गले लगकर फूट फूट कर रोते दिखीं। इन बहनों को रोता देख पूर्व सीएम भी भावुक नजर आए। वहीं विधानसभा चुनाव में मिली प्रचंड जीत के बाद शिवराज सिंह ने खुद यह स्पष्ट कर दिया था कि वो सीएम पद की रेस में नहीं हैं और मेरा पद मामा का है, मांगने से बेहतर मरना पसंद करूंगा। मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में मुख्यमंत्रियों के नाम के ऐलान के बीच तीनों राज्यों के दिग्गज मंत्री आला कमान से मुलाकात करने दिल्ली पहुंच गए थे। इस पर शिवराज सिंह चौहान से भी सवाल किया गया था कि क्या वो भी दिल्ली जाएंगे। इस पर पूर्व सीएम शिवराज ने जवाब दिया, एक बात मैं विनम्रता के साथ कह देना चाहता हूं कि अपने लिए कुछ मांगने से पहले मैं मरना पसंद करूंगा। और उसी समय कयास लगाए गए, मीडिया के जानकार ये भी कह रहे हैं कि क्या आ, मतलब शिवराज सिंह चौहान ऐसा बयान देकर आखिर आला कमान को क्या संदेश संदेश देना चाहते हैं। और कहीं ना कहीं ये संदेश था और उनका ये भी कहना था कि आ, मतलब काम मांगने के लिए नहीं जाऊंगा, क्योंकि 18 साल तक वो मुख्यमंत्री रहे और इतने लंबे अरसे तक जो व्यक्ति मुख्यमंत्री रहेगा स्वाभाविक तौर पे वो किसी से काम मांगने नहीं जाएगा। और आज भी मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान पूर्व मुख्यमंत्री तो हो गए, लेकिन जनता के बीच, लाडली बहनों के बीच खासे लोकप्रिय हैं और कहीं ना कहीं वहाँ की जनता उन्हें पसंद करती थी, तभी तो 18 साल तक शासन करना कोई आसान बात नहीं है। आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।